चलिए अपनी चर्चा को हम शुरू करते हैं। हमारे दोनों खास मेहमान यहाँ पर उपस्थित हैं। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगी धनंजय जी से। धनंजय जी, पूरे जोर शोर से छत्तीसगढ़ के चुनाव, लोकसभा चुनाव में आपने भूपेश बघेल जी को यहाँ पर उतारा राजनांदगांव से, और फिलहाल जो रुझान आ रहे हैं उसके अनुसार तो लग रहा है कि ये हाई प्रोफाइल सीट है और भूपेश जी जो हैं वो काफ़ी पीछे चल रहे हैं।
देखिए अमिता जी ने आपने जैसे कहा कि छत्तीसगढ़ में बहुत हाई प्रोफाइल सीट है राजनांदगांव की, तो निश्चित तौर पर, और कांग्रेस पार्टी जब प्रत्याशी चयन के दिशा में आगे बढ़ी तो जिस प्रकार से छत्तीसगढ़ हमने प्रत्याशियों का चयन किया है उसका जब परिणाम है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ हम कड़ी मुकाबला में हैं, क्योंकि राज्य निर्माण के बाद आप देखेंगे हम एक सीट और दो सीट पर ही रहे हैं। और इस बार जैसे 2019 के परिणाम की हम चर्चा करें तो 2019 के परिणाम में जो भारतीय जनता पार्टी के डिफरेंस था जीत का, कहीं तीन लाख था, कहीं साढ़े तीन लाख था, कहीं ढाई लाख था, वो स्थिति आज नज़र नहीं आ रही है। तो निश्चित तौर पर स्पष्ट हो गया कि कांग्रेस पार्टी जिस एम के साथ यहाँ पे जनता के बीच गई, हमने अपने पाँच ने पच्चीस गारंटी को लेकर गए, जिस प्रकार से हमने अपने कांग्रेस के प्रत्याशी का चयन किया, तो आप पाँच सीट आप देख लीजिए, कोरबा को देख लीजिए, महासमुंद को आप देख लीजिए, आप कांकेर देख लीजिए, बस्तर को देख लीजिए और राजनांदगांव को देख लीजिए, यहाँ पे हम निश्चित तौर पर बढ़त बनाने की स्थिति में अभी भी हैं। क्योंकि
चलिए मैं आपको अभी करंट करंट दिखा देती हूँ, मैं रुझान दिखा देती हूँ आपको। आपने बात किया राजनांदगांव का, चलिए राजनांदगांव से हम शुरू करते हैं। राजनांदगांव में संतोष पांडे जी हैं, आगे चल रहे हैं बत्तीस हजार मतों से, तकरीबन बत्तीस हजार मतों से ये पीछे आगे चल रहे हैं राजनांदगांव से। उसके बाद में आपने कहा कोरबा, आपने कोरबा का जिक्र किया, चलिए कोरबा पे भी नजर डालते हैं।
जी।
कोरबा से आगे चल रही हैं ज्योत्सना महंत जी, आपकी पार्टी से हैं, लेकिन ये जो आ, मार्जिन है ये बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं है। अगर मैं सुबह की बात करती हूँ तब ये मार्जिन बहुत ज़्यादा था, लेकिन धीरे धीरे ये मार्जिन कम होते जा रहा है। और आपने इसके इसके अलावा भी आपने ये कहा कि कांकेर, चलिए कांकेर भी दिखा दीजिए।
कांकेर और बस्तर,
कांकेर से देखिए बीजेपी आगे चल रही है उन्नीस हजार मतों से।
बस्तर दिखाइए और महासमुंद।
बस्तर भी देख लेते हैं और महासमुंद भी साहब। बस्तर से भाजपा आगे चल रही है इकतीस हजार, तकरीबन इकतीस हजार मतों से। और महासमुंद देखिए यहां से भी भाजपा आगे चल रही है और ये देखिए ये जो मार्जिन दिखा रहे हैं कि छप्पन हजार, ये तो बहुत बड़ा मार्जिन है।
देखिए मैंने मैंने पहले कहा ना अमिता जी, जैसे मैंने चार सीटों का जिक्र किया, आपने कहा कि कोरबा में ज़्यादा बड़ी मार्जिन नहीं है, स्वाभाविक सी बात है कुछ राउंड में गिनती हो सकता है हम पीछे हो जाए या कुछ राउंड की गिनती आगे हो तो हम उस मार्जिन से कई गुना आगे भी बढ़ जाते हैं। तो इसी चीज़ को हमने बस जैसे राजनांदगांव की हम बात करते हैं, जहाँ पे राजनांदगांव लोकसभा सीट में लगभग सत्रह लाख के आसपास या मतदान हुए हैं। महासमुंद सीट की मैं बात कर लेता हूँ या तो वहाँ ऐसे कुछ मार्जिन ज़्यादा नहीं है जिसको कंप्लीट किया ना जाए, ऐसा कोई स्थिति तो नहीं है। मैं रायपुर की बात तो नहीं किया, रायपुर में लगभग दो लाख वोट से हम पीछे चल रहे हैं। जैसे रायगढ़ के सीट की हम बात करते हैं, रायगढ़ में बहुत पीछे चल रहे हैं।
आप रायपुर की बात नहीं कर रहे हैं, तो क्या आप ये मानते हैं कि आप रायपुर में जो है वो कांग्रेस पार्टी अब साफ हो जाएगी, उसका कोई रास्ता आपको नजर नहीं आ रहा जीत का?
देखिए, जिस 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 प्रकार से यहाँ पे लीड आया हुआ, स्वाभाविक सी बात है, ऐसा लग रहा है कि इस इस लीड को कंप्लीट कर पाना हमारे लिए असंभव है। लेकिन अगर
आप लीड देख रहे हैं या समय देख रहे हैं? क्योंकि 8 बजे से ये जो है मतगणना जारी है और 8 बजे से जैसे मैंने आपको बताया कि अगर मैं सिर्फ कोरबा की बात करती हूँ तो उस समय ज़रूर ये जो मार्जिन था ये ज़्यादा था, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है ये मार्जिन जो है वो कम होता जा रहा है।
लीड और समय हम दोनों देख रहे हैं। मैंने कहा ना कि जब जब मैं अगर राजनांदगांव की लीड को कंप्लीट करने की बात करता हूं तो इस बात को मुझे स्वीकार करने में कोई गुरेज नहीं है कि रायपुर लोकसभा की लीड को कंप्लीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, असंभव सा स्थिति है। मैं अगर रायगढ़ की बात करता हूँ, बस्तर की बात करता हूँ, रायगढ़ की बात करूँ तो रायगढ़ को मुझे स्वीकार करना पड़ेगा कि वहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की लीड ज़्यादा है। हम बस्तर में जरूर इकतीस हज़ार से पीछे हो सकता है, वो मार्जिन हम मेंटेन कर ले, क्योंकि अभी और भी लगभग इक्कीस राउंड के चुनाव गिनती होनी और जहाँ तक सात से आठ राउंड की गिनती हो पाई है, तो इस जगह हमारी आशा बंधी हुई है। लेकिन मैं रायपुर के लिए दावा नहीं कर रहा हूँ, मैं दावा ये रायगढ़ के लिए नहीं कर रहा हूँ, लेकिन बिलासपुर की अगर हम बात करते हैं तो बिलासपुर में ये संभावना बहुत बनती है, क्योंकि अगर आप पचास हज़ार के अंदर पे लीड पे हैं किसी के साथ में तो वो आप उसको कवर कर सकते हैं।
जी। चलिए अमित जी, चलिए धनंजय जी का तो कहना है कि रायपुर से वो दावा नहीं कर रहे हैं, आपको क्या लगता है बाकी जगह पर उनकी दावेदारी कितनी मजबूत है?
देखिए अमृता जी, अभी जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ स्क्रीन पर लगभग दस एक का आंकड़ा अभी रुझानों में दिखते नजर आ रहा है, मगर आ, कुछ देर बाद आपको 11 का 11 जो है आंकड़ा जो है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में देखने को मिलेगा और यही नज़ारा जो है कुछ देर बाद स्क्रीन में चालू भी हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
ग्यारह ग्यारह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने और भारतीय जनता पार्टी के तमाम प्रत्याशियों ने जीत दर्ज की। ये शाम तक पूरा आ, मामला क्लियर हो जाएगा, पूरा नज़ारा दूसरा हो जाएगा। ये
भाजपा अकेले 370 का दावा कर रही थी और एनडीए जो है 400 पार का दावा कर रही थी, लेकिन अगर अभी हम बात करते हैं तो फिलहाल जो है एनडीए के पास दो सौ बयानवे सीट आ रही है और कांग्रेस के पास में, इंडी इंडी गठबंधन के पास में 235 है। आपको लगता है कि अकेले भाजपा जो है वो 370 कर लेगी?
बिल्कुल होगा, निश्चित ही होगा। कार्यकर्ताओं का अथक मेहनत
370, अभी हम 300 भी टच नहीं किए हैं।
होगा, बिल्कुल होगा। शाम तक के जब पूर्णता रिजल्ट आएंगे, ये तो सिर्फ रुझान है और रुझानों में भी हम आगे चल रहे हैं, मगर हमको विश्वास है, हमको भरोसा है।
नहीं, हम आगे तो चल रहे हैं साहब, आप आगे तो चल रहे हैं, लेकिन आप ये भी तो देखिए कि आपने जो नारा दिया था 400 पार का, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये दंभ साबित होगा?
नहीं नहीं, बिल्कुल उसे पूरा करने का भी साहस भाजपा के एक कार्यकर्ताओं में है और शाम होते ही
साहस साहस अब तो हो गया, अब तो सारी चीजें ईवीएम मशीन में कैद हैं, अब तो सिर्फ
उसी साहस को तो शौर्य में बदला है, उसी साहस को तो ताकत में बदला है और मेहनत जो किया है उसके दम पर हम आ, दम रखने का भी साहस हम कर रहे हैं कि हम निस्संदेह 400 पार होंगे ही होंगे।
चलिए आ, बात करते हैं अब आ, धनंजय जी से। धनंजय जी, आपसे मैं जानना चाहूंगी कि जिन चेहरों पर विधानसभा चुनाव में दाव लगाया गया था वे हार गए और वापस उन्हीं चेहरों पर लोकसभा चुनाव में भी दाव लगाया गया है, आपको क्या लगता है इसको आप कैसे जस्टिफाई करेंगे?
देखिए अमिता जी, एक छोटी सी आपत्ति है आपको लेकर मुझे।
जी बताएं।
आपके चैनल में इंडिया लिखा हुआ है और अभी आपने इंडिया कहा, मुझे अच्छा नहीं लगा।
इंडी गठबंधन।
हाँ, ये मुझे अच्छा नहीं लगा। उसको अगर इंडिया कह देते, क्योंकि जब चैनल में इंडिया लिखा हुआ है डिस्प्ले में आपका, आप एनडीए को तो एनडीए कह रहे हैं, लेकिन ये थोड़ी सी नहीं तो ए तो या तो या तो आप एनडीए का भी ए को छोड़ दीजिए, फिर एनडीए बोल दीजिए तो ए हटा दीजिए वहाँ से भी, है ना।
इंडी का जो लास्ट ए है सर वो तो अलायंस ही है ना।
तो ये थोड़ी सी थोड़ी सी निवेदन आपसे।
अच्छा, मुझे ये बताइए, मैं सवेरे से ये जानना चाहती हूँ, इंडी अलायंस और इंडिया में आपको तकलीफ क्या है?
बहुत बहुत अंतर है। अगर इंडिया को कोई इंडी कहे तो मुझे तो दुख होगा ना, अलायंस तो उसमें जुड़ा हुआ है। आप एनडीए में
इंडिया, ये इंडिया मतलब आप कहना क्या चाहते हैं?
नहीं, चैनल में आप इंडिया लिख रहे हैं और <laughs> आप या इंडी कहेंगे तो ये तो दोनों तरफ
ये इंडी गठबंधन, इंडी गठबंधन।
नहीं। सुनिए ना, मुझे प्लीज़, मेरा एक रिक्वेस्ट था आपसे, अगर आप नाम ना लेना चाहें तो कांग्रेस गठबंधन कर दीजिए, लेकिन इंडी ना कीजिए प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है मेरा।
चलिए आगे बढ़ते हैं और
दूसरी बात, आपका सवाल ये था कि दावा और चेहरे जो विधानसभा को खारिज कर दिया था।
जी हाँ।
मैंने कहा ना कि जब हम विधानसभा चुनाव में हमारी निश्चित तौर पर हार हुई है और हमारे कई नेता चुनाव हारे हैं और उसके बाद भी पार्टी उन पर भरोसा करके जो उनको लोकसभा की जिम्मेदारी सौंपे हैं, उसके बाद आप देखेंगे, चाहे शिव डहरिया जी को देख लीजिए, जांजगीर चांपा में अच्छा उन्होंने फाइट किया, हालांकि वहाँ डिफरेंस कुछ ज़्यादा है।
हम्म।
आप भूपेश बघेल जी को देख लीजिए, आप देख लीजिए बिलासपुर में जो देवेंद्र यादव को हमने वहाँ प्रत्याशी बनाने का काम किया है, आप महासमुंद में देख लीजिए, तो हम वहाँ पे कड़ी टक्कर दे रहे हैं।
नहीं, महासमुंद में अभी हमने देखा है कि पचास हजार से ज्यादा का मार्जिन है।
ठीक है, पचास हज़ार तो मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ इक्कीस राउंड में गिनती होनी है, वहाँ अगर सात आठ नौ राउंड की गिनती के बाद अगर ये है तभी समझता हूँ कि आधे से ज़्यादा राउंड की गिनती बाकी है, तो हमें थोड़ा इंतजार करना चाहिए। और मैं इस बात को हमेशा स्वीकार करता हूँ, विधानसभा चुनाव के दौरान भी इस बात को मैंने कहा था और आज भी कहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी कोई कमज़ोर पार्टी नहीं, उनके भी समर्थक हैं, उनके भी व्यूअर्स हैं, उनके भी चाहने वाले लोग हैं। तो स्वाभाविक सी बात हमारी टक्कड़ी टक्कर है ना, तो हम इस चुनाव के परिणाम में निश्चित तौर पर बदलाव की आशा कर रहे हैं और हमें करना भी चाहिए। और जनता के बीच हम गए तो निश्चित तौर पर जिस प्रकार से अभी तक मतदान के जो प्रतिशत सामने आए, जिस प्रकार से हमारे प्रत्याशियों को मतदान हुआ है, तो ये भी तो बता रहा है कि जनता ने भरोसा किया है। भाई ठीक है, दस पाँच दस पाँच हज़ार या पंद्रह बीस हज़ार से हम कहीं पीछे चल रहे हैं, लेकिन जनता ने तो भरोसा किया है, मतलब हमारे प्रत्याशी चयन बहुत अच्छी रही है, जनता हमारे नेता पर भरोसा किया है और हमारी योजनाओं पर भरोसा किया है।
चलिए चर्चा हम आगे भी बढ़ा आगे जारी रखेंगे, लेकिन अपने दर्शकों को बता दें कि इस समय लोगों में लोकसभा चुनाव के नतीजों को लेकर उत्साह चरम पर बना हुआ है।